अस्लाम्लेक्म स्टूडेंट्स अमीज़ा के आप लोग सब साखेरियस से होंगे आज का हमारा टॉपिक है वट आर पॉइंटिंग डिवाइस लिस्ट नेम ऑफ डिफरेंट पॉइंटिंग डिवाइस पॉइंटिंग डिवाइस इस क्या होती है एन इंपूट डिवाइस ब्रॉइब युज़ा थे मौस रखबल पॉइंटिंग टॉइच पैट तेस्ट सक्रीन लाइट पैन डिजिटाइजर ग्राफिक टेप टेबले ज्यस्टिक पैन बेस्सिस्टम सबसे पहले बात गरते हैं मौस मौस क्या होता है मौस इस दे मौस विज़ी उस वाइट इस इ or pointer on a screen it is attached to the computer by a cable or wireless connections mouse is very easy to use it is mostly used in graphic applications a mouse usually has two or three buttons these buttons are used to perform different tasks it may also includes a scroll wheel to scroll through long documents the mouse contains a small ball at the bottom the movement of the cursor depends on the movement of the ball mouse वो क्या गया रहे है मौस बहुत ही common use होने वाली pointing device है यह छोटी होती है और कम वज़न रखती है और इसको हम flat surface पर move करवा सकते हैं अगर flat surface नहीं होगी तो cursor move नहीं होगा सकती है इसके लिए जरूरी है कि flat surface पर mouse को move करवाएं इसको हम cable के जरीए भी attach कर सकत हैं computer से और connection wireless connection के जरीए भी जो यह ग्राफिकल application के लिए भी इसके दो बटन्स पर मुश्तमिल होती है और एक वील पर होते है राइट क्लिक और लेफ्ट क्लिक होते है और वील को हम कर नीचे पर डाउन करने के लिए या ओपर जाने के लिए स्क्रॉल करते हैं और जो प्रिचे इसके बहुर्य होती है वह बोल की वजय से करसर सक्रीम पर मूव करता है मैं आगे है इसके एक इमीज्ट दी हुए है लेफ्ट क्लिक रॉइट क्लिक और यह उडिल बटन बाल और मौस पैट उसके बाद आज ता ट्रेक्न की तरह होते बस इसको करना नहीं पड़ता जैसे कि मौध करना पड़ता है करसर को उपर ले जाने के लिए मौश को भी हमेंुव करना पड़ेगा इसको ट्रैकमाल के ऊपर एक बाल लगी होती उसको म सकते हैं और वह हमारे को गंड्रॉल करता है a track ball can be used as an alternative to a mouse this device has button similar to those on mouse it has a large rotating ball on the top the body of track ball is not moved the ball is ruled rolled with fingers the position of the cursor on the screen is controlled by rotating the ball which is the most important thing to do is to control the controller advantage of track ball is that it takes less space to move than mouse track ball is often include in laptop computer it can also be used as a separate input device with the standard in desktop computer ये एक तो जगा कम लेता है कि हमें माउस की तरह इसको मूव नहीं करवाना पड़ता है और इसको हम laptop में भी इस्तमाल कर सकते हैं आगे आता है वट इस दा पर्पस ओफ दा टैच्च पैट अटेच्च पैट इस आ स्माल फ्लैट सर्फस और दे विच दा यूजर मूव इस फिंगर फिंगर की मदद से हम उसको कर्सर को मूव करवा सकते हैं यह अमूमन लैप्टोप गरह में होता है दा मूवमेंट ओफ दा फिंगर फिंगर मूव दा कर्सर ओन दा स्क्रीन इस आलसो नोन अस ट्रैक पैड हमेंसे ट्रैक पैड भी कहते हैं है टैच पैड आल्सो है वन और मॉर बटन is near it touchpad के करीब दो बटन लगे होते हैं राइड क्लिक और लेफ्ट क्लिक लेप दीज बटन वर्क-लाइक माउस बटन यह माउस की तरह ही काम करते हैं यह दोनों बटन माउस बटन की तरह तेश प कर सकते हैं तोर पर ATM मेशीन में भी यूज होती है और ATM मेशीन और मोबाइल में भी हम टच फिंगर की मदद से कंड्रोल कर सकते हैं कर सक्राइब बीज्बीज कर गष्थने लिप्रड के लाइब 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 लेविए लेम रे लाइब लेंग गाह थैंग अशरिण ऑट्ड लेसंगर कुरूम्स टूंब्यू सेर्च टूंच अट्च टूंच इंगर कुटलू जूच यूज जूविज लिएख टूंच जूश ऑफ ट डिपार्मेंटल स्टोर में यूज होती है इसके बाद आधा है पॉइंटिंग स्टिक क्या होती है पॉइंटिंग स्टिक इस आर प्रैशर सेंस्टीव डिवाइस इस सेमलर तो अपैंसल अरेजर एंड एफ बिट्वीन कीज ओन दा कीबोर्ड दर्म्यान में आपने देखा हो के बटन लगा होता है उसका हम पॉइंटिंग स्टिक कहते हैं उसकी मदल से भी हम कर सरको कंट्रॉल कर सकते हैं पॉइंटर ओन दा स्क्रीन मूज बैंदार यूजर फुशिस दा पॉइंटिंग स्टेक इट रिक्वाइड जोडिशनल स्पेस और क्लीनिंग लाइक माउस प को हम पॉइंटिंग स्टीक कहते हैं आगे आ जाता है ग्राफिक टेबल टेबलेट अग्राफिक टेबलेट कंसिस्ट ओफ अ फ्लैट पैड कुनेक्टिट टॉइस और पक बायर वायर अस्ट्राइलस इस पैन लाइक डिवाइज यूज तो क्रियेट स्केचिस एंड इमिज को इसको एहाम स्ट्राइलस को उजक करते हैं दो आ Caesar चैज को मजए इसकोज बनाने के लिए इंज बिनाने के लिए इस्तिमाल करते हैं अप एप हैब पया हिज तो कावपी और में इमिज इस आप्र क्लोग्स लाइक मोस है कितरा वहता है ऑजिचल स्पेशली यूज आंग लिए अर चैनर कैन प्रोड्यूस वेरी एकुरेट ड्राइंग यूजिंग्ट ग्राफिक ग्राफिक्स टेबल्स जो ड्राफिक टेबल्स वह अग्राफिक टेबलेट थैबलेट यूजिज़ ग्राफिक टेबली तेबलाट सीरे ओफन यूज्डू मेप्स और एंजीनियर फिर के घेटा आगे आज है information to the computer when user touch the pen on a specific area of our special designers light pen is usually used by engineers and traffic design as a light pen होता है ना हमने कोई डाटा इंटर करना होया उस पर हम पैन को लगा देंगे और वो डाटा कंप्यूटर के अंदर इंटर हो जाएगा जैसे कि हमने एक लाइन है वह हमने कंप्यूटर के अंदर इंटर करवानी है वह जैसे जैसे हम लाइट पैन को उस पर लगा देंगे उपर रखके जाते रहेंगे वह हमारे कंप्यूटर में इंटर होता रहेगा इसको अंजिनियर और ग्राफिक डिजाइनर इस्तेमाल करते हैं लाइक आगे आ जाते हैं ज्वाइस्टिक क्या होता है ज्वाइस्टिक पुंसिस्ट ओफ बेस एंड यह होती है बेस दस्टिक कैन बी मूज इन एन डिरेक्शन तो मूज एन अब्जेप्ट अरांड दा कंप्यूटर सक्रीम इसको हम किसी भ ज्वाइस्टिक रुफ जीयूस्टिक पिंकोविट असक्रीम इस्टिक इन एमढशन शखाऊे संब ईयुट्प्याइस्टिक यह गहमेंशक लीयृ क्टिक जहां है चक्मक्यूस्टिक च्छलिब और पहले जैदान से न ज्वारें टेब आपेश। अन स्वे system uses handwriting recognition software and the software translate handwritten characters into a form that can be stored and processed by computer may handle may handheld computer can have pen input pen based system are commonly used to input signatures or messages that are stored as images. जो pen based system है ना हम सके इन पर कोई pen के जरी लिखते हैं तो वो वैसी ही handwriting की तोर पर ही store कर लेता है computer. आज का लेक्टर हमारा यहीं है अमीद है कि आप लोगों को समझ आ गई होगी अगर आप लोगों को समझ नहीं आए तो आप मुझे